जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, पौष मास के दौरान जब सूर्य देवता धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करता है तो उस दिन मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। भगवान शनिदेव मकर राशि के स्वामी हैं और इस दिन सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने जाते हैं। इस दिन से ही गुरु और सूर्य के प्रभाव में वृद्धि होने लगती है, जिससे मकर संक्रांति के दिन ही खरमास का समापन भी होता है। उस दिन से ही मांगलिक कार्यों पर लगी रोक हट जाती है। शादी, सगाई, मुंडन, गृह प्रवेश आदि के लिए मुहूर्त देखे जाने लगते हैं। दोस्तों, मकर राशि के दिन ही सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण होते हैं। सूर्य के उत्तरायण की अवस्था को देवताओं का दिन कहा जाता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का विशेष महत्व है और उसके बाद दान करने का विशेष महत्व भी होता है। ऐसा करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस दिन खिचड़ी और तिल के लड्डू खाने की भी परंपरा है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मकर संक्रांति के दिन भगवान शिव ने भगवान विष्णु जी को आत्मज्ञान का दान दिया था और महाभारत काल के अनुसार भीष्म पितामह ने मकर संक्रांति के दिन ही अपनी देह का त्याग किया था। इसीलिए इस दिन का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और आपको बता दें कि इस बार मकर संक्रांति 14 जनवरी 2022 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी और इस बार मकर संक्रांति की शुरुआत रोहिणी नक्षत्र में हो रही है, जो कि शाम आठ बजकर अठारह मिनट तक होगा। आपको बता दें कि इस नक्षत्र को बहुत ही शुभ नक्षत्र माना गया है। कहते हैं कि इस नक्षत्र में स्नान, दान और पूजन करना विशेष फलदायी होता है। इसके साथ ही इस दिन ब्रह्म योग और आनंदी योग का भी निर्माण हो रहा है। ये संयोग भी अनंत ही फलदायी हैं, इसलिए ऐसे अवसर का लाभ जरूर उठाएं। आप इस दिन सुबह जल्दी उठकर तिल का उपटन लगाकर स्नान करें या जल में तिल मिलाकर स्नान करें और अपने नहाने वाले पानी में गंगा जल भी जरूर मिला लें। इसके बाद सूर्य देवता को अर्घ दें। आप एक तांबे के लोटे में गंगा जल और शुद्ध जल भरकर उसमें लाल चंदन, लाल फूल और थोड़ा सा तिल और गुड़ मिलाकर सूर्य देवता को अर्घ दें और अर्घ देते समय ओम ग्रहणी सूर्याय नमः का जाप करें। इसके बाद आप दान अवश्य करें। इस दिन दान आप तिल, गुड़, खिचड़ी, वस्त्र और धन का दान करें। इससे आपको कई गुना लाभ मिलेगा।
चलिए अब जानते हैं कि इस दिन स्नान दान करने का शुभ समय क्या रहेगा। दोस्तों, इस बार पुण्य काल का समय दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि तीन घंटा दो मिनट की है और महापुण्य काल का समय दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा पैंतालीस मिनट की है और मकर संक्रांति का क्षण दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट पर है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।